सत श्री अकाल, how are you all, this is Rupinder. आज हम बात करेंगे फैटी लीवर पे। एक्चुअली ना फैटी लीवर दो तरीके का होता है, एक होता है अल्कोहलिक फैटी लीवर डिजीज़, एक होता है non alcoholic. Alcoholic fatty liver disease जो होता है वो उन लोग को होता है जो बहुत ज़्यादा अल्कोहल का कंजम्पशन करते हैं, चाहे थोड़े दिनों तक ही रेगुलरली या बहुत ज़्यादा मात्रा में। जो भी लोग बहुत ज़्यादा अल्कोहल का कंजम्पशन करते हैं उनको फैटी लीवर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और नॉन अल्कोहलिक होता है जो विदाउट अल्कोहल पीने के कारण जिन लोगों का लीवर पे फैट डिपॉजिट हो जाता है। जनरली तो liver is capable of reversing itself अगर आप उसका अच्छे से टेक केयर करें तो। अल्कोहलिक पीपल्स जो होते हैं ना, उनको जो लीवर डैमेज है, अगर वो अल्कोहल को बिल्कुल छोड़ दें तो ऑन डिपेंडिंग ऑन कितना उनका लीवर में फैट डिपोजिशन है, ऑन that basis दो तीन महीने में या साल भर में उनका फैट जो है लीवर से रिवर्स हो जाता है, पर शर्त यह है कि वो दोबारा से अल्कोहल का कंजम्पशन ना करें। दूसरे नंबर पे जो non alcoholic fatty liver disease होता है ना, वो जनरली होता है अगर हम हाई शुगरी फूड खाएं, बहुत ज़्यादा फ्राइड फूड खाएं या ट्रांस फैट्स का कंजम्पशन करें। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको फैटी लीवर हो गया है तो आपको कौन-कौन सी चीज़ बिल्कुल भी नहीं खानी है। तो so please do watch this video till end and I hope you all like my videos. For more video do like and subscribe. सबसे पहला हम बात करेंगे कि जितने भी लोग हैं फैटी लीवर वाले, उनको हाई शुगरी फूड नहीं खाना चाहिए। हाई शुगरी फूड कौन सा हो गया? जितना भी आपका पैक्ड फूड है, जैसे कोक्स वगैरह हो गई या सॉफ्ट ड्रिंक्स हो गई, जो जूसेस आते हैं टेट्रा पैक्स में, या फिर एडेड शुगर वाली कोई भी चीज़ जो कमर्शियली बनी हो, उनमें वाइट शुगर बहुत ज़्यादा मात्रा में डली होती है, उसको लेने से आपका लीवर बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाता है। लीवर में क्या होगा, इन्फ्लेमेशन हो जाएगी, स्वेलिंग भी हो सकती है, आपको न, न, भूख नहीं लगेगी, डाइजेशन की प्रॉब्लम, क्योंकि जनरली हमारे को लीवर फिट रखना होता है जिससे कि हमारा डाइजेशन बहुत अच्छा रहे। एडेड शुगर लेने से ना, जो ये वाइट शुगर होती है, एक तो हम लोग का वेट गेन हो गया, ओबेसिटी की प्रॉब्लम हो जाती है, इंसुलिन की रेजिस्टेंस हो जाती है हमारे बॉडी में, बीपी बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है, ट्राइग्लिसराइड्स इंक्रीज हो जाते हैं हमारी बॉडी में, क्योंकि ये वाइट शुगर डजेंट गिव कोई भी हेल्थ बेनिफिट नहीं देती है। इससे हमारी बॉडी में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस भी हो जाता है और इनफैक्ट यूरिक एसिड की भी प्रॉब्लम हो जाती है because of this added sugar. तो you have to cut down your sugar, sugary products को, अगर आप चाहते हैं आपका जो फैटी लीवर आपको हो गया है वो रिवर्स हो जाए। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़, जितनी भी फ्राइड फूड है, फ्राइड फूड क्या होता है, जब हम हाई सॉल्टी फ्राइड फूड्स लेते हैं ना, उसमें सॉल्ट कंटेंट इतना ज़्यादा होता है कि हमारी बॉडी जो है ना, उसके अंदर फ्लूइड रिटेंशन बढ़ जाता है, जिससे कि हमारा लिवर डैमेज हो जाता है। लिवर में इन्फ्लामेशन हो जाएगी या आपको किसी भी तरीके की लिवर से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी। तो इसके लिए आपको हाई सॉल्टी फूड नहीं खाना है। जितने भी पैक्ड फूड हैं, चिप्स बोलें आप या बाहर से बने हुए रेडी टू ईट फूड्स होते हैं, उनमें सोडियम कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है। तो कोशिश कीजिए खाना खुद से बनाएं, लेस सोडियम कंटेंट मतलब नमक का कम यूज़ कीजिए, या जो भी आप प्रोडक्ट ले रहे हैं उसमें सॉल्ट थोड़ा सा कम ही होगा तो आपका जो लीवर जो है ना वो डैमेज से रिवर्स होने लगेगा, क्योंकि लीवर अपने आप को ठीक करना जानता है अगर आप उसका टेक केयर करेंगे तो। अनदर इंपॉर्टेंट फूड जो आपको बिल्कुल नहीं खाना है वो होता है saturated and trans fats. Generally जितना भी कमर्शियली बेक्ड चीज़ें होती हैं उनमें ट्रांसफैट्स होते ही हैं, या पाम ऑयल में ज़रूर होता है। जितना भी आप कमर्शियली कोई भी चीज़ खरीद लें उसके अंदर पाम ऑयल ही उन्होंने डाला होता है, that causes fatty liver. Another important high fat वाली जो डेटरी प्रोडक्ट्स है, डायरी मतलब डेयरी प्रोडक्ट्स हैं, लाइक चीज़ हो गया या हाँ फुल फैट मिल्क हो गया या बटर हो गया, जो आजकल जो हम येलो बटर खाते हैं वो सॉल्टी होता है। तो these all kind of things have trans fats, तो ये आपके लीवर को बहुत हद तक ख़राब कर सकता है। या फिर आप पोल्ट्री की कोई चीज़ खाते हैं, लाइक आपने वो आ, कोई भी चिकन वगैरह जैसा लिया जिसके ऊपर स्किन वाला होता है, वो नहीं खाना है, क्योंकि इनसे आपको ट्रांसफैट्स आपकी बॉडी में जाएंगे, that will more damage your liver. Liver को हमें रिवर्स करना है, ना कि उसकी प्रॉब्लम्स को बढ़ाना है। एक रिसर्च के अकॉर्डिंग ये पता चला है जो कोकोनट ऑयल है वो हमारे फैटी लीवर्स को रिवर्स करने में बहुत अच्छा काम करता है। पहले लोग समझते थे कि कोकोनट ऑयल में ट्रांसफैट्स होते हैं तो it will damage your liver, but now on the recent studies ये पता चला है जो कोकोनट ऑयल में फैट चेन्स जो होती है वो स्मॉल होती है, सैचुरेटेड फैट चेन्स, इसके कारण आप लोग का लीवर जो है ना रिवर्स कर सकता है फैटी लीवर को कोकोनट ऑयल। दूसरा, आप ऑलिव ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, that is also helpful in reversing your fatty liver. Palm oil बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। जितने भी रेडी टू ईट फूड्स आते हैं उनमें बहुत ज़्यादा फ्राइड मतलब जो फ्राइड चिप्स वगैरह हो गए, या हम बहुत सारे खुशी खुशी से चिप्स के पैकेट, नमकीन के पैकेट, स्नैक्स वगैरह लेते हैं, that is loaded with saturated fats and trans fats और उनमें हाई सॉल्ट कंटेंट होता है। ये सारी चीज़ें आपके लीवर को बहुत ज़्यादा डैमेज कर सकती है। साथ ही साथ जितना भी फास्ट फूड है that also damage your liver, तो try to avoid these things, all the packed foods, canned foods, All the fried foods, ये जितना भी आपका हम फास्ट फूड के नाम पे पिज़्ज़ा बर्गर वगैरह खाते हैं, उसके साथ कोक भी पीते हैं, these are all loaded with trans fats. तो try to avoid all these things. अगर आप चाहते हैं आपका लीवर हेल्दी हो जाए तो you have to drop down these things, तब आप जाकर के अपने लीवर को रिवर्स कर सकते हैं। Liver is capable of reversing its problems, तो you should just have to help it. I hope you all like my videos. For more video do like and subscribe.